Hello ji, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक और शेयर करिएगा ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके थोड़ा। जी आज मैं लेके आई हूँ एक नई recipe जिसे कहते हैं paneer bhurji. सिर्फ paneer bhurji नहीं, अमृतसरी पनीर भुर्जी। तो इसको बनाते हैं, चलिए किचन में। तो जी मैंने लिया है एक कप के करीब दही, नॉर्मल दही है, खट्टा दही नहीं लेना है। और आधा कप के करीब मैंने बेसन लिया है, आप चाहो तो रोस्टेड ले सकते हो। फिर डाली है एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्ची, एक बड़ा चम्मच के करीब मैंने धनिया पाउडर डाला है, एक छोटा चम्मच मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है और एक बड़ा चम्मच के करीब किचन किंग मसाला डाला है। आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं डालिए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर हमें इसे एक स्मूथ सा बैटर बनाना है। देखिए कितना अच्छा सा पेस्ट बन गया है। हमें इसमें पानी नहीं डालना है। और अब लिया है मैंने एक पैन जिसमें डाला है मैंने वन टेबल स्पून के करीब ऑयल और थोड़ा सा घी। देखिए इसको आप घी में बनाएंगे ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहो तो सिर्फ बटर में भी बना सकते हो, सिर्फ ऑयल में भी बना सकते हो, लेकिन मुझे मिक्स करके मुझे बनाना था, अदरवाइज़ घी जल जाता है ना। फिर मैंने इसमें थोड़े से खड़े मसाले डाले हैं जैसे कि जीरा, आ, काली मिर्च, तेज पत्ता। उसको जीरा जैसे ही क्रैकल हुआ मैंने उसमें एक बड़ा चम्मच लहसुन डाल दिया, दो हरी मिर्ची डाल दी और उसको थोड़ा सा सौते किया। फिर उसमें डाला मैंने प्याज को और इसको तब तक स्लो फ्लेम पे हमें भूनना है, तब तक फ्लेम भूनना है जब तक ये थोड़ा सा पिंकिश नहीं हो जाता ये प्याज और हमारा लहसुन जो है वो पक नहीं जाता। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा टमाटर जिसे मैंने बड़े-बड़े चंक्स में काटा है। आप चाहो तो चॉपर में छोटे-छोटे कर सकते हो। मुझे अच्छा लगता है कि उसका टेस्ट आता है जब वो मुंह में आते हैं ना बड़े-बड़े चंक्स टमाटर और प्याज के, इसलिए आप चाहें तो प्यूरी भी डाल सकते हैं इसमें टमाटर की इस, इस स्टेज पे। फिर उसे तब तक पकाना है जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाए। फिर मैंने इसमें थोड़ी सी कश्म-, कश्मीरी लाल मिर्च डाली है थोड़े से कलर के लिए और इसको अच्छे से भूनना है। फिर मैंने इसमें जो ये पेस्ट बनाया था बेसन और दही का, और इसको आपको ऐड करना है। इसको तब तक पकाना है जब तक इसमें अच्छा सा ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से भून लिया है, जिससे क्या है बेसन मैंने कच्चा लिया था तो मुझे भूनना भी था थोड़ा सा, इसमें वो वो भी भुन गया। फिर मैंने ये देखिए 200 ग्राम के करीब पनीर था, आ, सरस का पनीर था, तो मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, उसको अच्छे से क्रम्बल कर लिया है और उसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप चाहो तो घिस सकते हो, लेकिन मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप उसको क्रम्बल करके ही करिएगा, बहुत ऑसम टेस्ट आता है। फिर हमें उसको मिक्स करना है, आप उसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। फिर हम इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे। देखिए दूध आपके अकॉर्डिंग है कि आप कितना डाल रहे हो। आप थोड़ी सी पतली चाहते हो आ, तो आप ज़्यादा डाल सकते हो। मेरे इस, इस जितना मेरे पास 200 ग्राम पनीर था उस हिसाब से आधा या पौन कप दूध चल जाता। फिर मैंने उसको अच्छे से मिक्स कर दिया और उसको धीमी धीमी आंच पे हमें पकाना है। फिर इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है स्वाद अनुसार और कसूरी मेथी डाली और बीच में एक क्लिप मेरी मिस हो गई थी कि मैंने थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर भी डाला था, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक इसमें से थोड़ा सा ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। फिर इसको अच्छे से भूनिए और आप इसको बना के देखिएगा, मस्ट ट्राई recipe है। नॉर्मल भुर्जी तो हम सब बनाते हैं, लेकिन अमृतसरी पनीर भुर्जी बना के देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसे आप लच्छा पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं। अब ये देखिए मेरा बन गया, मैंने इसमें अच्छे से पकाया तो ऑयल जो है वो सेपरेट हो गया। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया और ये पक भी गई है, क्योंकि हमने बेसन वगैरह डाला था ना, तो उसको पकाना भी ज़रूरी था। फिर इसमें मैंने थोड़ा सा नींबू डाला है, आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो, बट मेरे घर में थोड़ा सा पसंद किया जाता है वो टैंगी सा टेस्ट। उसके बाद मैंने उसको पका करके उसको सर्व कर दिया। मैंने बनाए थे तिकोने वाले पराठे और ये paneer bhurji, सॉरी सॉरी Amritsari paneer bhurji बहुत ही औसम बनी थी। मैं बार बार कहूँगी कि आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और प्लीज़ मेरे इस पोस्ट को लाइक करिएगा। Thanks for watching.